कोश्चन है कि A, B, C और D को 4 उनुपाद, 8 उनुपाद, 11 उनुपाद, 15 के उनुपाद में उसका लाब बाटना है योदि नियून्तम और अधिक्तम उनुपाद के बीच का 22,000 का अंतर है तो आइन दो उनुपाद का योग ग्यां किजी तो यहां पर 4 उनुपाद दिया हुआ है A, B, C, D का 4 उनुपाद, 8 उनुपाद, 11 उनुपाद, 15 ठीक है अब बोरायकिया कि अधिक्तम अनुपाद जो उनुपाद है उसके बीच का अंतर दिया हुआ हूआ है 22,000 तो रेशियो में अधिक्तम क्या है 15 और नियुक्तम क्या है 4 और इनके बीच का अंतर है आपका कितना 11 ठीक है तो देखो यहाँ पर जो 22 अज़र दिया हुआ है यह 22 हजर क्या है यह दोनों के बीच का अंतर का मान है तो मतलब 11 रेशियो पराबर 22 अज़र तो एक रेशियो पराबर किया हुआ अज़र वाइगा कातों क्या कितना 2H 2H जो आया इवो आया एक ratio का फा El ठीक है साहिवमै के अब क्या निकालना है और यहाँ प्रे निकालने वो रहा है कि अन्य Дो अनुपाद का योग जाद कीजि вм tomar Čन्य दो अनुपाद मतलब 씨nte da ko b or c b or c के ratio का अनुपाद कितना हो रहा है झाल झाल